हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं interstitial lung disease के बारे में, जिसको कि शॉर्ट में ILD ऐसे भी कहा जाता है। तो ILD या फिर interstitial lung disease इस बीमारी के अंदर उस पेशेंट के जो फेफड़े होते हैं, उन फेफड़ों के अंदर जो लंग टिश्यूज़ है, उन लंग टिश्यूज़ के अंदर स्कारिंग या फिर एक तरह के जख्म जैसे बन जाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे interstitial lung disease इस बीमारी के होने के कारणों या फिर कॉजेज़ के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स के बारे में या फिर इन्वायरमेंटल कॉजेज़ के बारे में। तो इसके अंदर सबसे पहले आता है सिलिका डस्ट, इसके बाद एस्बेस्टॉस, इसके साथ साथ खेतों में होने वाले ग्रेन डस्ट और कुछ रेडिएशंस, इनके वजह से उस पेशेंट में interstitial lung disease ये बीमारी हो सकती है। अगर कुछ मेडिकेशंस या फिर केमिकल्स की बात करें तो फिर उस पेशेंट में जो कैंसर को ट्रीट करने के लिए केमोथेरेपी दी जाती है, उस केमोथेरेपी के ड्रग्स, कुछ दिल की बीमारी को ठीक करने के लिए दिए जाने वाले हार्ट के मेडिकेशंस, इसके साथ साथ कुछ एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी सूजन को कम करने के लिए दिए जा-, दिए जाने वाली कुछ दवाइयाँ और कुछ खास तरह के एंटीबायोटिक्स, इस तरह के मेडिकेशन की वजह से भी उस पेशेंट के लंग्स अफेक्ट होते हैं और उस पेशेंट में इस तरह के मेडिकेशन की वजह से भी interstitial lung disease ये बीमारी हो सकती है। इसके बाद कुछ बाकी बीमारियाँ या फिर कुछ बाकी मेडिकल कंडीशंस भी हैं जिनकी वजह से उस पेशेंट में ILD या फिर interstitial lung disease ये बीमारी हो सकती है। तो सबसे पहले होता है आरए यानी कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस। अगर किसी पेशेंट में रूमेटॉइड आर्थराइटिस है या फिर स्क्लेरोडर्मा है या फिर डर्मेटोमायोसाइटिस है तो फिर उस पेशेंट में interstitial lung disease बीमारी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके बाद मिक्स्ड कनेक्टिव टिश्यू डिसीज होना या फिर स्रोजन सिंड्रोम होना या फिर सार्कोइडोसिस की बीमारी होना, ये कुछ बाकी ऐसे मेडिकल कंडीशंस हैं जो कि as a complication interstitial lung disease की बीमारी को पैदा करते हैं। तो ये बाकी जो भी मेडिकल कंडीशंस हैं इनके वजह से as a complication interstitial lung disease की बीमारी हो सकती है। अगर हम interstitial lung disease इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो ILD या फिर interstitial lung disease बीमारी की वजह से उस पेशेंट में पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो सकता है या फिर राइट साइडेड हार्ट फेलियर भी हो सकता है। इसके साथ साथ किसी किसी पेशेंट में क्रॉनिक कंडीशन में जाकर के रेस्पिरेटरी फेलियर भी हो सकता है। इसके बाद हम बात करेंगे interstitial lung disease के रिस्क फैक्टर्स के बारे में। सबसे पहले तो होता है एज। अगर किसी पेशेंट की एज 65 या 70 ईयर से ज़्यादा है तो फिर उस पेशेंट में इस तरह से interstitial lung disease की बीमारी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसी के साथ साथ जो GERD यानी कि गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ के जो पेशेंट होते हैं उनमें भी इस तरह से interstitial lung disease की बीमारी हो सकती है। इसके बाद जो भी लोग स्मोकिंग करते हैं, जो भी लोग टॉक्सिन्स को इनहेल करते हैं अपने ऑक्यूपेशन की वजह से, तो इन लोगों में भी इस तरह से interstitial lung disease की बीमारी हो सकती है। इसके साथ साथ जो लोग रेडिएशन के ज़्यादा संपर्क में आते हैं या फिर कैंसर के लिए कीमोथेरेपी लेते हैं, उन तरह के पेशेंट में भी इस तरह से interstitial lung disease ये बीमारी हो सकती है। इसके बाद हम बात करेंगे interstitial lung disease को किस तरह से डायग्नोस करते हैं, इसके डायग्नोसिस के बारे में।
तो
Interstitial lung disease को डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले तो हमें उस पेशेंट को ठीक से फिजिकली एग्जामिन करना और उसकी प्रॉपर मेडिकल हिस्ट्री लेना ज़रूरी होता है। इसके बाद हम उस पेशेंट में सीबीसी या फिर एबीजी इस तरह के कुछ ब्लड टेस्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ उस पेशेंट में CT scan of the chest किया जा सकता है। इसके बाद उस पेशेंट में टू डी इकोकार्डियोग्राफी ए टेस्ट भी की जाती है या फिर स्पायरोमेट्री या फिर ऑक्सीमेट्री इस तरह के टेस्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद उस पेशेंट में ब्रोंकोस्कोपी करना या फिर ब्रोंको अल्वियोलर लिवेज का टेस्टिंग करना या फिर सर्जिकल बायोप्सी करना, ये कुछ डायग्नोस्टिक टेक्निक्स है जिनका इस्तेमाल करके हम किसी भी पेशेंट में interstitial lung disease बीमारी को डायग्नोस कर सकते हैं। और फाइनली अब हम बात करेंगे interstitial lung disease बीमारी के ट्रीटमेंट या फिर इलाज के बारे में। तो जिस भी पेशेंट में interstitial lung disease बीमारी हुई है, उस पेशेंट के लंग को जो डैमेज हुआ होता है उस डैमेज को हम फिर से एक बार पहले जैसा नहीं कर सकते, लेकिन उस डैमेज को आगे प्रोग्रेस होने से रोक सकते हैं काफ़ी हद तक। इसके साथ साथ उस पेशेंट के जो साइंस और सिम्टम्स आ रहे हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर सकते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले उस पेशेंट में कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए उस पेशेंट में डेक्सामेथासोन या फिर प्रेडनिसोलोन, मिथिल प्रेडनिसोलोन इस तरह के ड्रग्स दिए जाते हैं। इसके बाद उस पेशेंट में आगे जा कर के आइडियोपैथिक प्रोग्रेसिव फाइब्रोसिस ना हो, इसके लिए इस डिसीज़ के प्रोग्रेशन को रोकने के लिए कुछ मेडिकेशंस भी दिए जाते हैं। इन मेडिकेशंस के अंदर सबसे पहले आता है पिरफेनिडोन और दूसरा होता है निंटेडानिब। तो इन मेडिकेशंस का काम होता है कि इस डिसीज़ के प्रोग्रेशन को रोकना या फिर उसको कंट्रोल करना। इसके साथ साथ ऐसे मेडिकेशन जो कि स्टमक के एसिड को रेगुलेट करते हैं, उनको उसको कंट्रोल करते हैं, इस तरह के मेडिकेशंस भी एज ए ट्रीटमेंट इस तरह के बीमारी में दिए जाते हैं। अगर किसी पेशेंट में interstitial lung disease के वजह से काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस बने हुए हैं, पेशेंट की कंडीशन काफ़ी ख़राब है, तो फिर उस पेशेंट में इसके आगे के भी कुछ ट्रीटमेंट की जाती है जो कि उस पेशेंट को हॉस्पिटलाइज करके दी जाती है। जिसकी उस पेशेंट को ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ सकती है, तो फिर उस पेशेंट को हम ऑक्सीजन भी, ऑक्सीजन सप्लाई भी देते हैं। ऑक्सीजन सप्लाई के साथ पल्मोनरी रिहेबिलिटेशन कराना, मतलब कि उस पेशेंट को कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने के लिए इनकरेज करना और उस पेशेंट को उस ब्रीदिंग एक्सरसाइज के लिए इनकरेज करना और उस पेशेंट से वो एक्सरसाइज करवाना, ये काफ़ी ज़रूरी होता है। पेशेंट से एक्सरसाइज करवाए बिना बहुत से पेशेंट खुद से एक्सरसाइज करते ही नहीं है, तो पेशेंट से ब्रीदिंग एक्सरसाइज करवाना काफ़ी ज़रूरी होता है। इसके साथ साथ उस पेशेंट को काफ़ी न्यूट्रिशियस डाइट देना, जिसकी वजह से कि उसके लंग्स का डैमेज आगे ज़्यादा प्रोग्रेस ना हो। जो पेशेंट बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है और जिनमें लंग डैमेज काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, तो फिर उस पेशेंट में लंग ट्रांसप्लांटेशन की सर्जरी भी कर सकते हैं। तो this was in short about the interstitial lung disease. Thanks for watching this video till then. Thank you very much.